सवाल नंबर एक, काला सोना किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए कोयला को, बी गेहूं को, सी चावल को, डी लोहा को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए कोयला को। सवाल नंबर दो, काला गुलाब किस देश में पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए अमेरिका में, बी तुर्की में, सी जापान में, डी भारत में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी तुर्की में। सवाल नंबर तीन, नाचने वाले हिरण कहाँ पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए तमिलनाडु में, बी बिहार में, सी मणिपुर में, डी केरल में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी मणिपुर में। सवाल नंबर चार, भारत का सबसे अमीर राज्य कौन सा है? आपका ऑप्शन है A Bihar, B Punjab, C Jharkhand, D Maharashtra. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी महाराष्ट्र। सवाल नंबर पाँच, मसालों की खेती में प्रथम देश कौन सा है? आपका ऑप्शन है A Bharat, B Bangladesh, C Ukraine, D Japan. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए भारत। सवाल नंबर छह, न्याय की जंजीर किसके द्वारा स्थापित किया गया था? आपका ऑप्शन है ए हुमायूं ने, बी अकबर ने, सी शाहजहां ने, डी बाबर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी शाहजहां ने। सवाल नंबर सात, विश्व की सबसे छोटी पक्षी कौन सी है? आपका ऑप्शन है ए कबूतर, बी चील, सी हमिंगबर्ड, डी गौरैया। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी हमिंगबर्ड। सवाल नंबर आठ, नमक में कौन सा विटामिन पाया जाता है? आपका ऑप्शन है A vitamin B, B vitamin A, C vitamin C, D vitamin D. आपका सही जवाब होगा option number B vitamin A. सवाल नंबर नौ, भारत में मैसूर किसके लिए प्रसिद्ध है? आपका ऑप्शन है ए रेशम के लिए, बी चाय के लिए, सी इलायची के लिए, डी कॉफी के लिए।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए रेशम के लिए। सवाल नंबर दस, माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? आपका ऑप्शन है ए भारत में, बी अमेरिका में, सी नेपाल में, डी जापान। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी नेपाल में। सवाल नंबर ग्यारह, भारत में चंदन की लकड़ी सर्वाधिक किस राज्य में पाई जाती है? आपका ऑप्शन है A Assam, B Kerala, C Karnataka, D Tamil Nadu. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी कर्नाटक। सवाल नंबर बारह, ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? आपका ऑप्शन है ए खेल, बी सिनेमा, सी साहित्य, डी चिकित्सा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी सिनेमा। सवाल नंबर तेरह, सेब में कौन सा विटामिन पाया जाता है? आपका ऑप्शन है A vitamin A, B vitamin B, C vitamin C, D vitamin B. आपका सही जवाब होगा option number A vitamin A. सवाल नंबर चौदह, किस फल में कभी भी कीड़े नहीं लगते हैं? आपका ऑप्शन है ए पपीता, बी अमरूद, सी आम, डी केला। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी केला। सवाल नंबर पंद्रह, कौन सी मछली हवा में उड़ती है? आपका ऑप्शन है ए गरनाई मछली, बी शार्क मछली, सी व्हेल मछली, डी डॉल्फिन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए गरनाई मछली। सवाल नंबर सोलह, पृथ्वी पर दिन और रात किसके कारण होता है? आपका ऑप्शन है ए वार्षिक गति के कारण, बी दैनिक गति के कारण, सी छमाही गति के कारण, डी तिमाही गति के कारण। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दैनिक गति के कारण। सवाल नंबर सत्रह, इनमें किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? आपका ऑप्शन है A Osaka, B Tokyo, C Nagasaki, D Yokohama.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए ओसाका। सवाल नंबर 18, आगरा शहर को किसने बसाया? आपका ऑप्शन है A Akbar, B Bahlol Lodi, C Sikandar Lodi, D Shahjahan. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी सिकंदर लोदी। सवाल नंबर 19, महात्मा गांधी जी के पत्नी का नाम क्या था? आपका ऑप्शन है A Sarojini Naidu, B Kasturba Gandhi, C Indira Gandhi, D Mother Teresa. आपका सही जवाब होगा option number B Kasturba Gandhi. सवाल नंबर 20, चिंगम बनाने में किस जानवर का मांस मिलाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए बकरी, बी सांप, सी सुअर, डी मगरमच्छ। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी सुअर।